नए भारत की नई रेल अपनी आधुनी करण की यात्रा में तेज गती से आगे बढ़ रही है और रेलबे स्टेशनों से लेकर ट्रेनों को अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसजित किया जा रहा है भारती रेल के रेल कारखानों को भी आधुनिक बनाया जा रहा है और इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के जहासी में इस्थित रेल कोच नवीनी करण कारखाने को एडवांस टेकनोलिजी से लेस किया गया है लगभग 74 एकड में भेले इस रेल कारखाने में मौजूद असेंबली शॉप, पेंट शॉप, शॉट ब्लास्टिंग शॉप और बॉग्य शॉप में आधुनिक मशीने इंस्टाल की जा रही है जिसमें ज़्यादतल आटोमाटिक और रोबोटिक्स मशीने हैं जिसमें पेंट शॉप में स्थापित की गई रोबोट आम्स मशीन बेहत खास है ये मशीन अब रेल कोच को खुद ही पेंट करेगी पेंट शॉप में मौजूद ये रोबोर्ट आम्स मशीन लेकर वन्दे भारत ट्रेन के कोच को पेंट करेगी पहले कोचों की पेंटिंग मान्मली होने से काफी समय लगता था लेकिन इन मशीनों से समय की बचत होगी और अच्छी गुणमत्ता की पेंटिंग होगी जहांसी रेल नमी के इतनी करण कार खाना अत्याधनिक टेकनोलोजी से युगत है इसमें एसेंबिली शॉप, बोगी शॉप, पेंट शॉप और शॉट ब्लास्टिंग शॉप उपलब्ध हैं जिन में ज़्याधा तर कारिय अत्याधनिक आटोमेटिक और रोबोटिक्स मशीनों द्वारा किया था है इनके द्वारा कम समय में उच्छ गुनबक्ता का काम किया जा रहा है अत्याधनिक तक्नीकों से लैस इस कार खाने की कई विशिश्टाएं है इस कार खाने में 50 कोच होल्डिंग्स बनाए गए हैं यानि एक साथ 50 कोचों की मरम्मत की जा सकेगी इल एच्बी कोच के असेंबली डिसेंबली के लिए लाइन डाली गई है कार खाने में 1500 मैन पावर रखने की योजना है इस कार खाने में 70 फीसदी काम सोलर एनरजी से होगा जिसके लिए कार खाने की छटों पर सोलर पैनल लगाए गए है इस कारखाने में हर साल 250 से अधिक रेल कोचों का नवीनी करण किया जा सकेगा जो भारतीय रेल के लिए भविश्य की जरूरतों को पूरा करेगा और कम समय में अधिक से अधिक कोजों का नवीनी करण कर ये कारखाना आधनिक भारत के निर्मान में अपना महत्वपूर्ण योगदान देगा